हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने poultry शेड को अगर automatic Parda लगा रहे हो तो आपको कौन सा winch लगाना है, आप कितने फीट की लंबाई के लिए कौन सा winch लगा सकते हो ताकि आपका पर्दा सही तरह से वर्क करे। यह सभी जानकारी आपको वीडियो में दी जाएगी, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। जैसा कि आप अभी वीडियो में देख रहे हो दोस्तों, ये एक winch है। इसका इस्तेमाल poultry शेड के पर्दे को ऊपर नीचे करने के लिए किया जाता है दोस्तों। ये जो आप ब्लैक कलर का winch देख रहे हो दोस्तों, अगर आप इसको इस तरह से घुमाओगे तो आपका पर्दा ऊपर जाएगा। लॉक को अगर आप ओपन करोगे और हैंडल को पीछे की तरफ घुमाओगे तो आपका पर्दा नीचे आएगा। ये जो winch है दोस्तों, इसका इस्तेमाल आप 90 फीट से लेकर 130 फीट तक की लंबाई में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। उसके ऊपर आप ये winch इस्तेमाल नहीं कर सकते। हाँ, आप कम लंबाई में उसका इस्तेमाल कर सकते हो, बट 120-30 के ऊपर उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये जो आप उसके बगल में बड़ा वाला winch देख रहे हो दोस्तों, जी हाँ, इसको किसी तरह का कोई लॉक सिस्टम नहीं रहता है, ये ऑटोमेटिक लॉक होता है दोस्तों। जी हाँ, आप हैंडल राइट साइड में घुमाओ या लेफ्ट साइड में घुमाओ, इसका लॉक सिस्टम ऑटोमेटिक है। जी हाँ, ये बहुत बड़ा winch system है दोस्तों। आप 250 फीट की लंबाई तक इसका इस्तेमाल कर सकते हो। जी हाँ, ये बहुत हेवी है, 250 फीट की लंबाई तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपके poultry शेड की लगभग लंबाई 200 के ऊपर है या 200 है या 150 के ऊपर भी है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। जी हाँ, ये इसकी टन कैपेसिटी ज़्यादा होने के कारण ये कितना भी लोड संभालता है दोस्तों। अगर आपकी लंबाई ज़्यादा है और आप अगर छोटे winch का इस्तेमाल करोगे तो फिर आपका winch बीच में ख़राब हो सकता है, लेबर को तकलीफ हो सकती है, इसमें एक्सीडेंट होने का भी खतरा होता है। जी हाँ, तो आप दोनों winch देख रहे हो, ये आप 250 फीट की लंबाई तक यूज़ कर सकते हो और उसको आप 130 फीट की लंबाई तक यूज़ कर सकते हो। अब आप वीडियो में दो बड़े winch के साथ एक छोटा वाला winch देख सकते हो। जी हाँ दोस्तों, एकदम छोटा स्मॉल है। अगर आपके poultry शेड की लंबाई 25 feet, 30 feet, 40 feet, 50 feet, 60 feet, 70 feet, 80 feet अगर है तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। उससे अगर ज़्यादा है तो आपको बड़ा वाला लेना पड़ेगा, बट छोटा है तो आप छोटे वाले winch का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप winch अगर सही तरह से सिलेक्ट नहीं करोगे तो आपका पर्दा सही तरह से वर्क नहीं करेगा। कभी भी आपका winch खराब हो गया, आपका पर्दा नीचे आ सकता है। इमरजेंसी में आप पर्दा बंद नहीं कर पाओगे। इसीलिए आपके लंबाई अनुसार winch को सिलेक्ट कीजिए और winch का इस्तेमाल कीजिए। इन तीनों का भी रेट इसलिए नहीं बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि वीडियो सालों साल चलती है यूट्यूब पे, बट इनका रेट हमेशा मार्केट के अनुसार नीचे ऊपर होते रहता है। करके अगर आपको इससे परचेस करना है तो आप हमसे भी ले सकते हो या फिर बाज़ार से भी इसे खरीद सकते हो।
वीडियो में दिए हुए नंबर पर आप सुबह दस बजे से लेकर शाम को छः बजे तक कभी भी कॉल कीजिएगा, इसकी हम ऑल इंडिया डिलीवरी भी करवा देंगे। अगर आपके लोकल मार्केट में मिलता है तो आप वहाँ से ले लीजिए। जी हाँ, हमारा winch सिस्टम बेचने का कोई business वगैरह नहीं है, बट आपके यहाँ पे अगर सामान नहीं मिलता है तो फिर आप हमसे परचेस कर। आने वाली अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप खुद winching system अपने poultry शेड में कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, उसकी पूरी तरह से फिटिंग आपको कैसी करनी है, कहाँ पे प्रेशर आएगा, कहाँ पे क्या करना है, ये सभी जानकारी आपको विस्तार से दी जाएगी। इसीलिए आप आने वाली हमारी वीडियो भी ज़रूर देखना। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।